जय हिंद साथियों, एक आवश्यक सूचना है। नोटिस आया था नाइलेट बोर्ड का एग्ज़ाम फॉर्म को लेके, जो जनवरी में एग्ज़ाम होना था, जनवरी 2022 सेशन, वो एग्ज़ाम होल्ड हो गया था। उसके बाद फिर अभी जो कल नोटिफिकेशन आई नाइलेट बोर्ड का, उसमें दोबारा से फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू हुई। एग्ज़ाम फॉर्म जो लोग नहीं भर पाए थे वो लोग फिर से दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दो चीज़ें और सामने आई हैं कि एक तो जो बच्चे एग्ज़ाम हो ए, आपका रिज़ल्ट दिया था, शो किया था और वो होल्ड हो गया आपका, जिसमें हैज़ दिखा रहा है, तो उन बच्चों के लिए भी एक सूचना है कि वो बच्चे एक बार जाके अपने आईडी ओपन करें और आईडी जब ओपन करते हैं तो उसमें रिज़ल्ट आप देखें। रिज़ल्ट आप अभी तक आप देख भी लिए होंगे कि जो रिज़ल्ट में आप पास थे पहले, उसके बाद फिर जो इलाहाबाद सेंटर और यहाँ बनारस में दो सेंटरों, दो जगह दो जोन में जो सेंटर थे वहाँ पे नकल की वजह से बोर्ड का ये बताया, बोर्ड ने ये बताया है कि नकल की वजह से आप लोगों का जो रिज़ल्ट है वो होल्ड कर दिया गया। तो उसमें ये हुई है कि आप पुनः अपनी आईडी को ओपन करें, अपनी आईडी को लॉगिन करें और लॉगिन करने के बाद आप जहाँ पे देता है होम, प्रोफाइल और कोर्सेस, तो आप कोर्सेस में ओपन करेंगे, कोर्स पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद माई कोर्स पे जाएंगे। माई कोर्स में आप जाएंगे तो व्यू डिटेल्स देता है, आप व्यू डिटेल्स पे क्लिक करिए। आप जब व्यू डिटेल्स क्लिक करेंगे तो आप ऊपर देखिए बिल्कुल राइट साइड में अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म एग्जाम दे रहा है, आप उस पर एक बार क्लिक करिए और उस पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपका अगर यहाँ पे दिया दे रहा है कि आपने ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं, यहाँ पे दे रहा है कि आपका फॉर्म ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं, तो आपका सब कुछ सही है। कुछ बच्चों का बैक लगा हुआ है, यानी जो पेपर में बैक लग गया है और उनको ये लग रहा था कि हम एग्ज़ाम में पास हो जाएंगे, लेकिन उनका बैक लग गया और वो फॉर्म अप्लाई नहीं किए थे। जिन बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया था उनका तो कोई बात नहीं, और बोर्ड ने ये पहले ही कहा था कि जो पास होंगे उनका रिफंड हो जाएगा, तो उनका रिफंड आ रहा होगा और हफ्ते दस दिन में जिनका नहीं आया होगा वो आ जाएगा। वो बोर्ड का निर्णय है कि वो कैसे क्या कर रहा है। लेकिन ये चीज़ें कि जो जो लोग अप्लाई नहीं कर पाए थे उनके लिए ये है कि वो हमारे पास कल कई मैसेज आए, फ़ोन आए कि सर हमारा जब हम लोग आईडी खोल रहे हैं तो वहाँ शो नहीं कर रहा है अप्लाई के लिए, ये एग्ज़ाम फॉर्म अप्लाई के लिए। तो वो हमें ये हमने ये देखा है कि जब आप अपनी आईडी ओपन करते हैं, आईडी जब ओपन आपका हो जाएगा तो कोर्स पे जाएंगे, कोर्स पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आप आ जाएंगे व्यू डिटेल्स में। व्यू डिटेल्स में आप राइट साइड में देखेंगे तो एग्ज़ाम फॉर्म के लिए अप्लाई के लिए दिया है, तो उस पर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे दे दे रहा है ऊपर O LeveL online examination form जनवरी 2022 और यहाँ पे आप आके अपना सेलेक्ट कर लीजिए, लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, पेपर सेलेक्ट कर लीजिए और आप पूरा देख लीजिए। इसमें आप टिक करके सबमिट कर सकते हैं और पेमेंट कर दीजिए। जब आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो उसमें जो सिलेबस दिया हुआ है, तो जो सिलेबस आपका जो पुराना वाला सिलेबस था आर फोर का, वो आर फोर की सिलेबस अब पूरी तरीके से, पूरी तरह से हट चुकी है। यानी अब जो भी सिलेबस आपका है वो है आर फाइव का। यानी जो आप जिस तीसरा जो पेपर रहता था प्रोग्रामिंग का यानी C Language का, वो अब पूरी तरह से हट गए हैं। अब आपको Python देना पड़ेगा, यानी जिनका बैक लगा होगा प्रोग्रामिंग सी में, अब वो आर फाइव के तहत वो अब Python का एग्ज़ाम देंगे। तो ये चीज़ें सबसे अहम, मतलब ये इस बात का आप ये ना रहें, भरम ना रहें कि आप जो एग्ज़ाम देंगे वो पुराने सिलेबस पे। ये चीज़ें बिल्कुल नाइलिट बोर्ड ने हटा दिया है कि जो सिलेबस है वो बिल्कुल नया सिलेबस, जो नया वाला सिलेबस यानी आर फाइव का सिलेबस है। और बाकी अगर कोई आपको प्रॉब्लम हो रहा है, कोई दिक्कत आ रही है, कोई सवाल है, कोई क्वेरी है, तो हमसे आप पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप हमें पर्सनल नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं। आप अगर हमारे इलाहाबाद में हैं, Prayagraj से हैं, तो आप हमारे संस्था पे आ सकते हैं। और NGIT Institute यानी National Genius Institute of Technology, Rasulabad, Prayagraj आप आ सकते हैं। आप हमें जो डिस्क्रिप्टिव बॉक्स में नंबर दिया है उस नंबर पे भी फ़ोन कर सकते हैं। और कोई भी आपको अगर कोई दिक्कत आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, तो आप हमसे पूछ सकते हैं। जय हिंद।